निकी आयोग की गवनिंग काउंसिल में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ देश की प्रगति का आधार है कि केंद्र और राज्ज साथ मिल करके कारे और निश्चित दिशा में आगे बढ़े कोपरेटिव फेडरलिजम को और अधीक सार्थक बनाना और यही नहीं हमें प्रैत्न पुर्वक कॉम्पिटिटिव कोपरेटिव फेडरलिजम को न सिर्व राज्जों के बीच डिस्ट्रिक तक ले जाना है ताकि विकास की इस परधा निरंतर चलती रहे विकास ये प्राइम एजेंडा मेनार है देश को नई उचाई पर ले जाने की इस परधा कैसे बढ़े ये मन्थन करने के लिए पहले भी कई बार हमने चर्चा की है आज भी स्वाभाविक है कि इस समीट में उस पर बल दिया जाएगा हमने कोरोना कालखन में देखा है कि कैसे अब राज्यों और केंद्र सरकार ने मिलकर काम किया देश सफल हुआ और दुनिया में भी भारत की एक अच्छी छबी निर्मान हुई साथियों आज जब देश अपने आजहादी के 75 वर्ष पूरे करने जा रहा है तब इस गवर्निंग काउंसिल की बैठक और महत्वपुण हो गई है मैं राज्यों से भी आगरह करूँगा कि आजहादी के 75 वर्ष के लिए अपने अपने राज्यों में समाज के सभी लोगों को जोड़ करके समीतियों का अंदिर्मान हो जीलों में भी समीतियों का अंदिर्मान हो अप से कुछ देर पहले इस बैठक के लिए बिंदुओं का एक सरसरा उलेक आपके सामने हुआ है इन एजेंडा पॉइंट्स का चयान देश की सरवोच्य प्रात्विक्ताओं को ध्यान में रखते हुए किया गया है इन एजेंडा पॉइंट्स पर राज्जों से सुझाव लेने के लिए राज्जों को तैयारी का परियाप्त समय देने के लिए एक नया प्रयोग शुरू किया गया कि इस बार नीतियों के साथ राज्जों के सभी प्रमुक अधिकारियों के साथ एक अच्छा सा वर्क्षप भी हुआ इसके पूर्वा और उस चर्चा में जो पॉइंट आये उनको भी इसमें जोड़ दे के लिए हमने प्रयास किया है और इसके कारण काफी सुधार और प्रकार से राज्यों की अपेख्षाओं को ध्यान में रखते हुए एजंडा बना है इस प्रक्रिया से गुजरने की वज़े से इस बार गवर्निंग काउंसिल के एजंडा पॉइंट बहुत स्पेसिफिक है और हमारी चर्चा को और सारगर्वित बनाएंगे साथियों पिछले कुछ सालों में हमने देखा है कि हमारे देश के गरीबों को एमपावर करने की दिशा में बैंक खाते खुलने से, टीका करण बढ़ने से, स्वास्त सुवीदा बढ़ने से, मुप्त बिजली कनेक्शन मिलने से, मुप्त गैस कनेक्शन, मुप्त सोचाले निर्मान की होजनाओं उनके जीवन में, खास करके गरीबों के जीवन में, एक अभूत पूर्व बढ़लाव नजरा रहा है। दो करोड चालिस लाग से जादा घरों का निर्मान पूरा किया गया है। राज्य को ये उप्योगी होने वाला है। उसी प्रकार से पानी की कमी और प्रदूशित पानी से होने वाली बिमारी लोगों के विकास में बाधानों बने, कूपोशन की समस्याओं को बढ़ाये नहीं, इस दिशा में भी मिशन मोड में काम हो रहा है। जब जल जिवन मिशन सुरू होने के बाद से पिछले अठारा महिनों में ही साड़े तीन करोड से भी अधीक ग्रामेड घरों को पाइप वोटर सप्लाई से जोड़ा जा चुका है। गावों में इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए भारत नेट स्कीम एक बड़े बड़लाव का माध्यम बन रही है। ऐसी सारी योजनाओं में जब केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर काम करेगी तो काम की गति भी भड़ेगी और अंतीम व्यक्ति तक उसका लाव पहुचना भी सुनिस्सित हो जाएगा। साथ्यों इस वर्ष के बजेट पर जिस तरह का एक पॉजिटिव रिस्पॉंस आया है। चारों तरब से एक नई आशा का बातवन पैदा हुया है। उसने जता दिया है कि मूर अब देशन क्या है। देश मन बना चुका है, देश तेजी से आगे बढ़ना चाहता है, देश अब समय नहीं गवाना चाहता है। और कुल मिला करके देश के मन को बनाने में देश का युवमन बहुत बड़ी भुमिक आदा कर रहा है। और तभी ये बड़लाओं के प्रती एक नया आकर्षन पैदा हुआ है। हमें भी कैसे देश का प्राइवेट सेक्टर देश की स्विकास यात्रा में और ज्यादा उत्सा से आगे आ रहा है। सरकार के नाते हमें इस उत्सा का प्राइवेट सेक्टर की उर्जा का सम्मान भी करना है और उसे आत्मनिरभर भारत में उतना ही अवसर भी देना है आत्मनिरभर भारत एक ऐसे नए भारत के तरब कदम है जहां हर व्यक्ति, हर संस्ता, हर उद्यम को अपनी पूरी ख्षमताओं से आगे बढ़ने का आउसर मिले है साथियों आत्मनिरभर भारत अभ्यान एक ऐसे भारत का निर्मान का मार्ग है जो न केवल अपनी आवश्रक्ताओं के लिए बलकि विश्व के लिए भी उत्पादन करे और ये उत्पादन विश्व स्रिष्ठता की कसोटी पर भी खरा उत्रे और इसलिए में हमेशा कहता हूँ जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट भारत जैसा युवा देश उसकी आकांच्छाओं को ध्यान में रखते हुए हमें आधुनिक इन्फास्ट्रक्र का निर्मान करना होगा इनोवेशन को बढ़ावा देना होगा टेक्टनोलोजी का ज्यादा से ज्यादा प्रयोक करना होगा सिख्षा काउसल के बहतर अउसर उन्हें देने होगे हैं चात्यों हमें अपने बिजनेस को MSM को स्टार्ट अप्स को और मजबूत करने की जरूरत है हमारे हर राज्य की अपनी एक खुबी है हर राज्य के हर जीले के पास अपना हुनर है अपनी खासियत है कई प्रकार के पोटेंशल्स हम बारी की से देखे तो नजर आते हैं सरकार द्वारा देश को ये सैकडो जीलों के प्रोडक्स को सौटलिस्ट करके उनके वेल्यू एडिशन के लिए मार्केडिंग और एक्सपोर्ड के लिए उन्हें प्रमोट किया जा रहा है इससे राज्यों के बीच एक स्वस्त स्परधा अभी प्रारम हुई है लेकिन आगे बढ़ाना है कौन राज्य सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ड करता है अधिक से अधिक प्रकार की चीज़े एक्सपोर्ड करता है अधिक तब देशों में एक्सपोर्ड करता है अधिक से अधिक मुल्य की चीज़े एक्सपोर्ड करता है और फिर जीलों में भी इस परधा कैसे बने और हम पर विशेस बल हर राज्य हर जीला कैसे दे हमें इस प्रयोक को जीलों और ब्लॉक्स के बीच भी लेकर जाना है हमें राज्यों के संसाधनों का पूरा इस्तिमाल करना होगा राज्यों से होने वाला एक्सपोर्ट हमें आग्रपुरवग और इसका हिसाब कर दाब हर महीना ल प्रयाज्यों के बीच बहतर तालमेल भी बहुत जरूरी है अब जरते हमारे यहां कोस्टल स्टेट है मत्से उद्योक को ब्लू इकॉड़ामे को और मचली को विदेशों में एक्सपोर्ट करने के लिए और सिमित अवसर हैं हमारे कोस्टर स्टेट उसके लिए क्यों ने स्पेशल इनिशेटीव ले देखिए इकॉनोमी को बहुत बढ़ा पल मिल सकता है हमारे फिशनमेन को बहुत बढ़ा बद मिल सकता है मैं चाहूंगा का आप इस बात से परचित है कि केंद्र देश में manufacturing बढ़ाने का बहतरीन आउसर है राज्यों को भी इस किम का पूरा लाब लेते हुए अपने यहाँ जादा से जादा निवेश आकर्चित करना चाहिए corporate tax की धरे कम करने का लाब भी राज्यों ने बढ़ चड़ करके उठाना चाहिए आपने ऐसी कमपनियों का संपर करना चाहिए कि दुनिया में इतना कम tax rate जब किया गया है तो उसका फायदा आपके राज्यों को मिलना चाहिए साथियों इस बार के बजेट में infrastructure के लिए दिये गए फंड की भी काफी चर्चा हो रही है infrastructure पर होने वाला एक खर्च देर की अर्थव्यवस्ता को कही स्तर पर आगे बढ़ाने का काम करेगा रोजगार के भी बहुत अवसर पैदा करेगा एक multiple effect होती है इसकी national infrastructure pipeline में राज्यों का हिस्सा 40 प्रतिशद से इसलिए 40 प्रतिशद है और इसलिए जरूरी है कि राज्यों और केंद्र मिलकर अपने budget को synchronize करे planning करे और प्रात्विक्ताओं को तै करे अब भारत सरकार ने अपना budget पहले के तुला में एक महिना प्रिपोन किया है राज्यों के budget और केंद्र के budget तो केंद्र के budget के light में राज्यों का budget बनता है तो दोनों मिलकर के एक दिशा में आगे बढ़ते हैं और मैं चाहूंगा कि इस दिशा में भी राज्यों के budget चर्चा करते होंगे जिन राज्यों का budget अभी आने वाला है वो इस काम को और प्राथिक्ता पर कर सकते हैं केंद्रिय बजेट के साथ ही राज्यों का budget भी विकास को गती देने में राज्यों को आत्मेंदिर पर बनाने में उतना ही एहम है सात्यों पंदर में वित्त आयोग में लोकल बोडिच के आर्थिक संसाधनों में बड़ा इजापा होने जा रहा है स्थानिय स्तर पर गवर्नस में सुधार लोगों का लिए quality of life और उनके आत्मविश्वास का आधार बनती है इन सुधारों से मैं टेकनोलोजी के साथ साथ जन्भागीदारी भी बहुत आवश्यट है मैं समझता हूँ कि पंचायत राजव्यवस्ता तथा नगर निकायों के निर्वाचित प्रतिनिद्यों को इस convergence तथा आउटकम्स के लिए जिम्मेदार बनाने का भी समय आ गया है स्थानी स्थर पर बडलाव के लिए जीले राजज और केंद्र एक साथ मिलकर काम करते हैं तो प्रणाम कितने सकारात्मक आते हैं इसके लिए आकांग्शी जिलों का उदारन हमारे सामने है एस्पिरेशनल डिस्टिक का जो प्रयोग रहा है वो अच्छे परणाम दे रहा है लेकिन पिछले कुछ दिनों में कोरोना के कारण जो गति आनी चाहे तो नहीं आई लेकिन अब फिर से उस पर हम बलते सकते हैं साथियों कुर्शी अपार्ग समताव से भरी है लेकिन फिर भी कुछ सच्चाईयां हमें स्विकार करनी होगी हम कृशी प्रदान देश कहें जाएं उसके बाउजित भी आज करीब करीब 65-70,000 करोड रुपिया का खाद्य तेल हम बाहर से लाते हैं यह हम बंद कर सकते हमारे किसानों के खाते में पैसा जा सकता है दालों में प्रयोग किया उसमें सफलता मिली अब दाम बाहर से लाने में खर्ट हमारा काफी कम हुआ है ऐसी कई चीजे कई खाद्य चीजे बिना कारण हमारे टेबल पर आज आ जाती है हमारे देश के किसानों को ऐसी चीजों को उत्पाद में कोई मुश्किल नहीं है थोड़ा गाइड करने की जरूत है और इस लिए ऐसे कई क्रसी उत्पाद हैं जो हमारे किसान ना सिर्फ देश के लिए पैदा कर सकते हैं बलकि दुनिया को भी सप्लाई कर सकते हैं इसके लिए जरूरी है कि सभी राज्य अपनी एग्रो क्लाइमेटिग रिजनल प्लानिंग उसकी स्ट्राटिजी बनाएं उसके हिसाब से किसान को इमदद करें साथ यों बीते वर्षों में कुरुशी से लेकर प्रशू पालन और मच्च पालन तक एक होलिस्टिक एप्रोच अपनाएं गयी है इसका परणाम है कि कोरोना के दौर में भी देश में कुरुशी निर्यात में काफी बढ़ोत्री हुई है लेकिन हमारा पोटेंशल इससे अनेक गुना ज्यादा है हमारे प्रोडॉक्स का वेस्टेज कम से कम हो इसके लिए स्टोरेज और प्रोसेसिंग पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है और उसमें इन्वेस्टमेंट के लिए हमें जितने भी पोटेंशल जहां भी है उसको जो सारी मुनाफ्य और प्रोसेस प्रोडॉक्त के तौर पर बेची जाती है क्या हम सीधे प्रोसेस फिस्ट प्रोडॉक्त को बड़े पैमाने पर एक्ष्पोर्ट नहीं कर सकते हमारे सभी कोस्टर स्टेट खुद अपना इनिस्टेटिव लेकर के इस पूरे ग्लोबल को उपर अपना प्रभाव पैदा नहीं कर सकते हैं ऐसी स्थितिक कई और ख्षित्रों कई और प्रोडॉक्त के साथ है हमारे किसानों को जरूरी आर्थिक समसाधन मिले बहतर इंफा सेक्टर मिले आधुनिक टेक्नोलोजी मिले इसके लिए रिफॉंस बहुत जरूरी है साथियों हाली में ऐसे कई रिफॉंस किये गए हैं जो रेगुलेशन को कम करते हैं सरकार का दखल कम करते हैं मैंने पिछले दिनों देखा सरकार के अंदर सामानि व्यक्ति को कम्प्लाइंस हचारों ऐसे कम्प्लाइंस हैं जिसको हम निकाल सकते हैं जैसे पिछले दिनों हमने 1500 कानून खतम किये मैं राज्यों से आगरह करूंगा आप एक छोटी टीम बिठाइए बिना करान अब जब टेक्नोलोजी हैं तो बार-बार चीजे मागने की जरूरत नहीं है लोगों से यह कम्प्लाइंस का बर्डन देश के नागरिक के सरपर से हम कम करें राज्या आगे आए मैंने भी भारत सरकार में कहा है और हमारी केमिनेट सेक्रेटिर उसके पीशे लगे हुए हैं कम्प्लाइंस के संख्याप जितनी कम हो करनी है यह भी इज आफ लिविंग क अब ने देखा हो कि कुछ मुहत्व पूर निर्ने किये उसकी चर्चा बहुत ज्यादा नहीं होती है लिए इसका परणाम बहुत बढ़ा होता है ओस्पी रेगुलेशन को रिफॉर्म किया गया था इससे युवाओं को कहीं से भी काम करने की फ्लेक्सिबिलिटी मिली है इ मुझे कहियों ने बताया कि उनके 95 परसंट लोग अब गर से ही काम कर रहे हैं और उनका काम अच्छा चल रहा है अब देखे ये कितना बड़ा बड़लावा रहा है हमने इन चीजों पर बल देना होगा हमें ऐसी जो बंदिसे हैं उन सारी बंदिसों को समाप्तर करना चाहि जियो स्पेशल डेटा से जुड़े नियमों को भी लिब्रलाइज कर दिया है जो अभी हमने किया है वो अगर आज से दस साल पहले हम कर पाते तो शायद ये गूगल वगरे भारत के बाहर नहीं बनते हैं वो हमारे हैं बनते हैं हमारे ही लोगों की टैलेंट है लेकिन प्र चानवी की ईज लिवग बढ़ाने में मदद करेंगा और साथियों में दो चीछों का आगर होंगा और विश्व में हमें एक अवसर प्राप्त हुआ है जो उस अवसर को जुटाने के लिए हमारा हमारी कोशिज रहनी चाहिए ईज अब बिजनेस और भारत के नागरिकों के लिए Use of doing business का महत्व है, और उसके लिए हमारे कानूनों में सुधार करना होगा, ववस्ताओं में सुधार करना होगा, और देश के नागरिकों की आशा पेक्षाओं को पुरा करने के लिए, उसके जीवन को सरल करने के लिए, ease of living के लिए जो चीज़ आवशक हैं उसको बल देना पड़ेगा साथ को मैं अब आपके अनुभव, आपके सुझाओ, सुनने के लिए उत्सुख हूँ आज हम दिन भर बैटने वाले हैं, बिच में एक थोड़ा समय हम ब्रेक लेंगे लेकिन हम सारे विश्वों की बात किर करेंगे, मुझे विश्वास है कि हमेशा की तरह इस बार भी आप सभी के तरह से रचनात्मक और सकारात्मक विचार आप देश के ओगे ले जाने में बहुत काम आएंगे और हम सम मिल करके केंद्र और राज्य हम एक देश के रूप में एक ही दिसा में जितनी शक्ति लगा सकते हैं, लगी सक्ति लगा करके विश्व में एक अभुत पुर्व आउसर भारत के लिए पैदा हुआ है, इस मोका हम जाने नहीं देंगे इसी एक अपेक्षा के साथ मैं फिर एक बार इस महत्वपुर्व समीट में आप सबकी उपस्तितों का स्वागत करता हूँ, आपके सुझावों का इंतजार करता हूँ, बहुत-बहुत धन्यवाद